Hello friends, studypet में आप सभी का स्वागत है। आज देखेंगे हम हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट Prectice set 4 जो UP Supertet, UP BEd entrance exam and all teachings exam के लिए इम्पॉर्टेंट रहेंगे। देखते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस में दिया है कि अघोष वर्ण कौन सा है। ऑप्शन है अ, ज और झ, ह और श। बताइए अघोष वर्ण कौन सा है इसमें। ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा। स जो वर्ण है वो अघोष वर्ण है। पहले तो जानेंगे हम घोष वर्ण क्या होते हैं। घोष वर्ण आपका वर्ण का पहला, दूसरा और तीसरा, पहला, दूसरा और तीसरा जो वर्ण होता है वो घोष वर्ण होता है। जैसे क, ख और ग, ऐसे ही च, छ, ज, ठीक। और अघोष वर्ण जो होता है वर्ण का चौथा और पांचवा होता है। अघोष वर्ण जो होता है वो वर्ण का चौथा और पांचवा अक्षर होता है। घ और अंग, जैसे झ और इया, ये सभी जो होते हैं अघोष वर्ण होते हैं। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तामरस का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है वामा, संपदा, वतर्षणा या कमल। बताइए तामरस का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। इसमें सही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। कमल जो है तामरस का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। ऑप्शन है केश, कोयल, कोकिल या कान। बताइए कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, केश, कोयल, कोकिल या कान। इसमें सही ऑप्शन आपका हो जाएगा बी, कोयल जो शब्द है वो स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है। ऑप्शन है चक्र, ऑप्शन बी त्वरित, ऑप्शन सी दही या दुग्ध। बताइए तद्भव शब्द कौन सा है। इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, जो दही शब्द है वो तद्भव शब्द है। नेक्स्ट देखेंगे, मिलनसार शब्द में कौन सा प्रत्यय है। प्रत्यय पूछा है मिलनसार में। ऑप्शन है अ, र, आर या सार। बताइए मिलनसार शब्द में कौन सा प्रत्यय है। इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, आर जो शब्द है वो मिलनसार में प्रत्यय है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द महेंद्र शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन है देवेंद्र, इंद्र, सुरेश या राजा। महेंद्र शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, पूछा है नहीं है। इसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, राजा। राजा जो शब्द है वो महेंद्र शब्द का पर्यायवाची नहीं है। देवेंद्र, इंद्र और सुरेश ये सभी महेंद्र शब्द का पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट देखेंगे, संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी। ऑप्शन है पाली, मगधी, प्राकृति या हिंदी। बताइए संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी। इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, जो प्राकृतिक शब्द है, प्राकृतिक जो भाषा है सबसे पहले थी, उसके बाद से संस्कृत भाषा थी। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? ऑप्शन है महीन प्लस इंद्र या नदी प्लस ईस या वधु प्लस उत्सव या ये सभी। कौन सा संधि विच्छेद सही है? इसमें ये सभी सही है। ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा। महिन प्लस इंद्र का हो जाएगा महेंद्र, नदीश का हो जाएगा नदीश, वधु उत्सव का वधुत्सव हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट, चौकोर शब्द में कौन सा समास है? ऑप्शन है द्वंद्व समास है या द्विगु समास, तत्पुरुष समास या अव्ययी भाव समास। चौकोर शब्द में कौन सा समास है? इसमें सही ऑप्शन आपका हो जाएगा बी, द्विगु समास है चौकोर शब्द में। नेक्स्ट देखेंगे, उज्ज्वल शब्द का रूप कौन सा है सही? ऑप्शन है उज्ज्वल या उज्ज्वल। बताइए कैसा लिखा जाएगा उज्ज्वल में सही शुद्ध या शुद्ध रूप कौन सा है इसमें? उज्ज्वल या उज्ज्वल। इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, उज्ज्वल ऐसे लिखा जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, शमना समान धर्मी व्यक्तियों के जमाव को क्या कहते हैं? ऑप्शन है बैठक कहते हैं या चुनाव, उत्सव या सम्मेलन। बताइए समान धर्मी व्यक्तियों के जमाव को क्या कहते हैं? ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा, सम्मेलन कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, सर्वोदय का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन है सर्वधन उदय होगा या फिर सर्व प्लस उदय होगा या सर्वो प्लस दय होगा या सर्वो प्लस उदय होगा। बताइए सर्वोदय का संधि विच्छेद क्या होगा? इसमें सही ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, सर्व प्लस उदय होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आत्मनिर्भर किस समास का उदाहरण है? ऑप्शन है अव्ययी भाव समास या तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास या बहुव्रीहि समास। बताइए आत्मनिर्भर किस समय का आ, समास का उदाहरण है? इसमें सही ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट, माता पिता शब्द में कौन सा समास है? ऑप्शन है द्विगु, द्वंद्व, कर्मधारय, बहुव्रीहि। इसमें सही ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, द्वंद्व समास है माता पिता में। नेक्स्ट, महर्षि शब्द में कौन सा संधि है? ऑप्शन है गुण संधि या यण संधि, वृद्धि संधि या अयादि संधि। बताइए महर्षि शब्द में कौन सा संधि है? इसमें सही ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, गुण संधि है महर्षि शब्द में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? ऑप्शन है अंजलि या अंजलि या अंजलि या अजली। इसमें सही ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, अंजलि जो शब्द है वो शुद्ध है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? ऑप्शन है आम्र, आँख, आंसू या ईट। तत्सम शब्द पूछ रहा है, बताइए इस, इसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसमें सही ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, आम्र जो शब्द है वो तत्सम शब्द है, आम्र यानी आम। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से स्पर्श व्यंजन कौन सा है? ऑप्शन है श, ह, ल या छ। स्पर्श व्यंजन कौन सा है इसमें? सही ऑप्शन इसमें आपका डी हो जाएगा, छ जो शब्द है वो स्पर्श व्यंजन है।
स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं? पच्चीस होते हैं। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। दिए गए शब्दों का पर्यायवाची शब्द चुनना है। अम्ल का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? इमली होगा, अंगूर, अमरूद या पपीता। बताइए दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द बताइए। अम्ल का पर्यायवाची क्या होगा? अम्ल का पर्यायवाची इमली हो जाएगा। ऑप्शन इसमें ए सही होगा। नेक्स्ट देखेंगे, इसमें भी आपको बताना है पर्यायवाची। विराट का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? विशाल, लाभ, आश्रित या भविष्यकाल। इसमें सही ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। विशाल शब्द जो है विराट का पर्यायवाची है। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द असुर शब्द का विलोमार्थक है? ऑप्शन है देवता, सूर, यक्ष या मानव। असुर का विलोमार्थक शब्द है सूर। ऑप्शन इसमें बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, वर्ण न, म तथा ड़ का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन है कंठ, तालु, नासिका या ओष्ठ। न, म तथा ड़ का उच्चारण स्थान क्या होगा? इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नासिका से न, म, ड़ का उच्चारण स्थान है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ऑप्शन है पंख, पंछी, पंक्ति या पक्षी। बताइए कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। पंक्ति जो शब्द है पंक्ति, वो स्त्रीलिंग है। नेक्स्ट देखेंगे, बादलों के समूह को क्या कहते हैं? ऑप्शन है राशि, गुच्छा, घटा या अंबर। बादलों के समूह को क्या कहते हैं? सही ऑप्शन इसमें आपका सी हो जाएगा। घटा जो है उसे बादलों का समूह कहते हैं। नेक्स्ट, कैची किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन है तुर्की, फ्रेंच, जापानी या अरबी। कैची किस भाषा का शब्द है? सही ऑप्शन इसमें आपका ए सही हो जाएगा। तुर्की जो है तुर्की भाषा का शब्द है कैची। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? ऑप्शन है बांध, लक्ष्य, लज्जा या मगधी। बताइए तद्भव शब्द कौन सा इसमें सही हो जाएगा? इसमें सही ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। बांध जो शब्द है वो तद्भव है। नेक्स्ट देखेंगे, उद्गम शब्द में कौन सा उपसर्ग है? ऑप्शन है उत या आ, अति या उद। बताइए उद्गम शब्द में कौन सा उपसर्ग है? ऑप्शन इसमें ए सही हो जाएगा, उत प्लस गम यानी उद्गम। उद्गम में उत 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 उपसर्ग है। नेक्स्ट देखेंगे, सम्मति का संधि विच्छेद बताइए। शम प्लस मति होता है या सन प्लस मति या सत धनमति या शम प्लस मति। इसमें सही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, सत प्लस मति बराबर सम्मति होता है। नेक्स्ट देखेंगे, संस्करण में प्रयुक्त उपसर्ग है शम, सन, सन या शम। संस्करण में कौन सा उपसर्ग है? इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा डी, शम उपसर्ग है संस्करण में। नेक्स्ट देखेंगे, प्रयोग का उपसर्ग क्या है? परा, परि या प्र या प्रति। ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, प्र शब्द जो है प्रयोग का उपसर्ग है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।